आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादशी को देवशयनी एकादशी कहा जाता है। इसे हरिशयनी एकादशी भी कहते हैं। आषाढ़ के महीने में दो एकादशी आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। भगवान विष्णु ही प्रकृति के पालनहार हैं और उनकी कृपा से ही सृष्टि चल रही है। इसलिए जब श्रीहरि चार महीने के लिए योगनिद्रा में चले जाते हैं तो उस दौरान कोई शुभ कार्य नहीं किया जाता। इसी समय से चातुर्मास की शुरुआत भी हो जाती है। इस समय कोई मांगलिक या भौतिक कार्य तो नहीं होता, लेकिन तपस्या होती है। इसलिए इसे चातुर्मास भी कहा जाता है। इसे बहुत ही शुभ महीना माना जाता है। देवशयनी एकादशी के बाद चार महीने तक सूर्य, चंद्रमा और प्रकृति का तेजस तत्व कम हो जाता है। इसलिए कहा जाता है कि देवशयन हो गया है। शुभ शक्तियों के कमजोर होने पर किए गए कार्यों के परिणाम भी शुभ नहीं होते। चातुर्मास के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। देवशयनी एकादशी से साधुओं का भ्रमण भी बंद हो जाता है। वह एक जगह पर रुककर प्रभु की साधना करते हैं। चातुर्मास के दौरान सभी धाम ब्रज में आ जाते हैं। इसलिए इस दौरान ब्रज की यात्रा बहुत शुभकारी होती है। अगर कोई व्यक्ति ब्रज की यात्रा करना चाहे तो इस दौरान कर सकता है। एक कथा के अनुसार भगवान श्री हरि विष्णु ने राजा बलि से तीन पग दान के रूप में मांगे। भगवान ने पहले पग में पूरी पृथ्वी, आकाश और सभी दिशाओं को ढक लिया। दूसरे पग में पूरे स्वर्ग लोक को ढक लिया। तीसरा पग रखने के लिए राजा बलि ने भगवान के आगे अपना सिर रख दिया। इससे प्रसन्न होकर भगवान ने राजा बलि को पाताल लोक का अधिपति बना दिया और वरदान मांगने को कहा। राजा बलि ने वर मांगते हुए कहा कि भगवान हमेशा मेरे महल में रहें। राजा बलि को वरदान देते हुए भगवान को पाताल लोक में जाना पड़ा। भगवान विष्णु के पाताल लोक में जाने के बाद सभी देवता और माता लक्ष्मी चिंतित हो गए। भगवान को वापस लाने के लिए माता लक्ष्मी राजा बलि के यहाँ पहुंची और उन्हें अपना भाई बना लिया। भगवान विष्णु को पाताल लोक से वापस ले जाने का वचन लिया। पाताल से विदा लेते वक्त भगवान विष्णु ने राजा बलि को वरदान दिया कि वह आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादशी से कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी तक पाताल लोक में निवास करेंगे। पाताल लोक में उनके रहने की इस अवधि को योगनिद्रा माना जाता है।
धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देवशयनी एकादशी व्रत करने वाले व्यक्ति को दशमी के दिन से तामसिक भोजन और विचारों का सेवन बंद कर देना चाहिए। तामसिक खाद्य पदार्थों में मांस, लहसुन, प्याज के अलावा शराब, सिगरेट, तंबाकू आदि भी शामिल है। व्रत वाले दिन इनका सेवन न करें। शुभ फल की प्राप्ति के लिए घर के उत्तर पश्चिम दिशा में भगवान विष्णु की मूर्ति या तस्वीर स्थापित करके व्रत का पूजन करें। मान्यता है कि इससे धन धान्य में वृद्धि होती है। इस दिन भगवान विष्णु को शयन कराने के लिए कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। इस दिन श्रीहरि को पंचामृत से स्नान करवाया जाता है। बाद में धूप दीप से पूजा की जाता है। इसके बाद भगवान विष्णु के शयन के लिए बिस्तर तैयार किया जाता है। इस दिन भगवान विष्णु को पीले रंग के कपड़े पर शयन कराया जाता है। इस दौरान सावन, शारदीय नवरात्रि, करवा चौथ, दीपावली और छठ पूजा जैसे बड़े त्योहार मनाए जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि देवशयनी एकादशी के पावन दिन व्रत रखने से सभी तरह के पापों से मुक्ति मिल जाती है। इस व्रत को करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार एकादशी का व्रत रखने से मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है।